महाराष्ट्र में आया सियासी भूचाल थमने का नाम नहीं ले रहा है और इस सियासी उठापटक में हर दिन एक नया मोड़ देखने को मिल रहा है। वहीं अब वार पलटवार और आरोप प्रत्यारोप का दौर भी तेज हो गया है। सांसद Sanjay Raut ने भारतीय जनता पार्टी पर गंभीर आरोप भी लगाया। क्या कहा है Sanjay Raut ने, देखते हैं ये रिपोर्ट।
महाराष्ट्र की सत्ता किसकी होगी, इसके लिए दंगल जारी है और शिवसेना और बीजेपी की तरफ से दांवपेच का दौर चल रहा है। जहां एक तरफ बीजेपी सपने संजो रही है, यहां तक कि देवेंद्र फडणवीस के समर्थकों ने तो उनके सीएम बनाए जाने के पोस्टर भी लगा दिए, तो वहीं शिवसेना इतनी आसानी से हार मानने वालों में से नहीं है। एमवीए गठबंधन में लगातार बैठकों का दौर जारी है और कमान Sharad Pawar ने संभाल रखी है। उनकी रणनीति बीजेपी की रणनीति पर भारी पड़ती नजर आ रही है। ऐसे में बीजेपी में डर है कि कहीं उसका बना बनाया खेल बिगड़ ना जाए और यही कारण है कि बीजेपी Sharad Pawar को डराने की कोशिश कर रही है और उन्हें धमकी दे रही है। और ये आरोप लगाया है शिवसेना सांसद Sanjay Raut ने। राउत ने कहा, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख Sharad Pawar के खिलाफ बयान दे रही है और उन्हें धमकी दे रही है। भाजपा के एक केंद्रीय मंत्री ने कहा कि अगर एमवीए सरकार को बचाने की कोशिश की गई तो Sharad Pawar को घर नहीं जाने दिया जाएगा। एमवीए सरकार बचे या ना बचे, Sharad Pawar के लिए ऐसी भाषा स्वीकार्य नहीं है। अब शिवसेना सांसद के आरोपों में कितनी सच्चाई है ये बता पाना तो मुश्किल है, लेकिन इस पूरे घटनाक्रम में बीजेपी की जो भूमिका नजर आ रही है वो इस तरफ इशारा करती है कि बीजेपी सत्ता पाने के लिए कुछ भी कर सकती है। वहीं शिवसेना हार मानने वालों में से नहीं है और लगातार बैठकें और मंथन कर महाराष्ट्र में आए इस सैलाब को थामने की कोशिश कर रही है। अब इस लड़ाई में किसकी जीत होगी, इसी पर सभी की नजरें टिकी हुई हैं। db live ki report.